तो कि अभी तक आप नोग ने यह किया ना जीरो केलविन पर बनाऊ तो जीरो केलविन यह एनरजी आपने अभी यह कंडक्शन बनाया था यह वेलेंज बनाया था यह कंप्लीटली फिल्ड था और ये completely empty zero Kelvin पे लेकिन हम लोगों ने बोला कि at 300 Kelvin के आज पास ये थोड़ा बहुत फिल हो जाता है और ये थोड़ा बहुत और ये थोड़ा बहुत empty हो जाता है और बाकी क्या है फिल्ड ये जो empty हुआ दो electron अप्रेजेंट हीर remaining is empty ठीक है ये क्यों यहां तक excite way due to thermal energy ठीक है few of them excited here of the order of 10 power 60 of the order of ठीक है अच्छा लिए अब ये जो energy level diagram से how can we relate it to the actual crystal structure of a silicon silicon as you know sp3 hybridization कैसा structure बनता है 4 bond silicon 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 या पे भी क्या है silicon या पे भी क्या है जग silicon का structure होता कैसा है इस इस अ प्लेनर structure ये से मैं नहीं बनाया है एक paper की उपर paper की तो रहता है क्या क्यासा structure होता है the tetrahedral पता है ना ये चीज tetrahedral structure कैसा होता है probably something like this red coat आदो ठीक है red coat आदो यां पे भी क्या लगा दो white ठीक है and all bond lens are equal so tetrahedral structure is something like this do you understand right एक silicon ये नेवरी एक दो तीन चार silicon ये silicon इसके भी ऐसी चार silicon ये silicon ऐसी इसके भी नेवर चार silicon तो paper में यहां board में ड्राव करने के लिए it is it looks like a planar structure but actually it is not a planar structure do you understand now अब elektrons कहा कहा पे हैं जो bonding के अंदर फॉर्पिंग एक एक इसे यह ना कि कौंसा पॉंड है आयनिक बाद है कोवलेंट बाद है आयनिक बाद कब बनते हैं वें देर इलेक्ट्रो नेग्टिविटी डिफरेंस एक बहुत आदे एक्ट्रो नेगटिव है दूसरा अब तुम एक्ट्रो नेगटिव है यहां तो सभी की सब सिलीकॉन है और अल अल अद शिलीकॉन गाट सेम एक्ट्रो नेगटिविटी रहीट देविटी दोंवाइनिक बाद देवां इनकी जो भी इनर्जी है इनकी जो भी इनर्जी है देएगे की जितने भी एक्ट्रोण है की इनपया पर इसके अंदर इसके आधिकां पर इसके अंदर जितने भी बॉंड-स फ्किन वाले एक टौ रोगड़ए उनकी नर्जी काँ पर विलेंस बैंट आविस्टी वैलेंस बैंट आपाइ सिंगल इनरजी बैंट इस इपाथ कुंसिस्ट आफ इपंतुट ए प्लिपल इनर्जी बैंट ढपस में इतना कम है, that we ignore that we say it's a single band इसकी इनर्जी हो अप़ मेंदागी हाँ, इसकी थोड़ी सी उपर हो, इसकी थोड़ी आर उपर हो, इसकी फोड़ी सी और हो, इसकी आर्दी इमालो, तॉक्मосट हो but hardly any difference very, very small energy difference, which difference भी इस का रिनए है, क्युकि सब के neighbor अग लगे इसको कुछ और अर्मेरमेंट इखाई रहे, इसको कुछ और समय इखाई रहे, इसको कुछ और अर्मेरमेंट इखाई रहे, इसको कुछ और अर्मेरमेंट इखाई रहे, the you understand this is the slight variation of energy levels. Now, so, at 0 Kelvin, this is a crystal structure but what happens at 300 Kelvin? for silicon if i talk about silicon this energy gap is approximately 1.12 electron volt यानि कि इसको free होने के लिए जब ये free हो जाएगा तो इसकी energy free होने का मत्तब कैफिर से हां से पूछ रहा हूँ क्या इसको कुछ भी energy दे दो कि यहां से यहां पहुंचाना पड़ेगा यहां से यहां energy दोगे तो एक सिप्ट नहीं करेगा कम से कम कितनी नर्जी जाए एक लिए इसको free करने के लिए 1.12 electron volt तो कि बीच में तो कोई energy level ही एक्जिस्ट करता ही नहीं है बहुत मोडल की help के आप इची समझ सकते हो दो energy levels के बीच में कोई नर्जी लेवल गोर के लिएक्ट्रों का को ही नहीं सकता electron cannot have any energy level in between it cannot accept that do you understand this so कम से कम इर्टी नर्जी चाहिए 1.12 electron volt right and very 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 few of these electrons at 300 Kelvin will be able to get this much amount of energy very very few why I am calling it very very few do you remember that chart again maximum कौन से वाल है 0.03 के आसपास अले 0.12 वाले कितने होंगे बहुत कम very very few and few का मत्तब 10 की पावर 16 के आसपास ठीक है चलो ऐसा होगा तो फिर क्या हो जाएगा एक electron free हो जाएगा मान लोग यह electron free हो गया और electron इंग्ट्रॉन मैं बात हुता है या इसएंग का सिर्टॉम की इसे एक नूखलियॉस के अंदर नहीं है मिर्म अपिये जो फ्ह declaring खाक आरे यह एट इसकी नूख्लीक ज दरे ये लेक्ट्रॉन इसके बैद मेंदर है ये लेक्ट इसका मज़ा इसके अनरजि कहां पे अगों? हेर, somewhere here, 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 somewhere here. यहां तो हो नहीं सकती, यहां पे होती हो एनरजी इभर भी नहीं करते हैं. तो what we say is, यहां पे अधर इनर्ज, इनर्ज, एक्साइट होगाए है. ठीक है ऐसी कुई और हो सकता है किसी और को भी मिल गई हो तो यह bond खतम हो गया होगा यहां से एक electron free हो गया होगा ठीक है तो यह जो red color के तो यह red color के हैं यह one this one इनकी नर्जी कहां पर यहां पर और यह जो blue वाल है इनकी नर्जी कहां पर यह रहे इसके पास एक energy level है है कि नहीं देखो इक चीज है एक तो है इनर्जी लेवल का होना दूसरा है है कि उस एनर्जी लेवल पर electron का होना इस दोनों अलग लग चीज़ें हैं हाइड्रोजन के अगर मैं quantum state बनाओ वो क्या क्या है n1 n2 n3 बहुर के अकॉर्डिक तो इलेक्ट्रोन वालों यहां पर इसका मतलब यह थोड़ी है कि यह quantum state नहीं करती, quantum state थो है, electron can go there, हाग ना तो यहां पर silicon के पास जो electron निकला वो किसी quantum state में तो होगा अस नहीं पर silicon के hold में, electron निकल गया लेकिन energy state थो still exist, quantum state थो still exist करती है कोई वहां पर आ सकता है तो यह quantum state यहां पर free है जहां पर electron आ सकता है, we call it vacancy, we call it vacancy, or the hole simple आपसे एक्वेशन है, यह जो vacancy हो गई यहां पर, vacancy है, इसकी energy कहां पर? कहां पर? यह जो green, देखो यहां पर एक vacancy है और भी यहां पर vacancy है कहां पर energy? क्या यह energy है, vacancy की? हाँ गी ना, क्योंकि यही से electron free हुए थे, ठीक है? So this is the energy level of vacancy और hole अब मैं यह चीज़ बोल रहा था, आपको hole में कौन कोई जा सकते है कौन से atoms, electron जा सकते है, potential difference पहली पात, अपने हाँ कोई नहीं जाएगा इन सब को energy चाहिए यहां तक पहुंचने के लिए potential difference हलका सा लगाओगे तो कौन से electron यहां पर जा सकते हैं? neighboring वाले, सिरफ valence band वाले वाले, why I am calling it vacancy? क्योंकि अब यह electron यहां पर जंप करने लाइक है now even these electrons which are in valence band, they can also accept energy by applying potential difference इतनी energy है कि वो आसपास के orbit energy levels पे जंप कर सकते हैं but इतनी नहीं को यहां से यहां जंप कर सकते हैं ठीक है, now these electrons, they are in the position to accept energy and come here and here that means यह वाले electron भी कोई ना कोई अब conduction process में help कर सकते हैं ठीक है, अच्छा, यह vacancy कहां पर है, यह री vacancy यहां पर है इसको vacancy क्यों बोल रहा हूं? क्योंकि silicon को एक electron चाहिए to complete the bond yes or no? जब एक electron चला गया, क्या यह silicon positively charged हो गया कि नहीं हो गया? जब electron निकल गया, is this silicon now positively charged? yes or no? so this is a vacancy and it is a site of a positive charge जहां यह vacancy होगी उस silicon के पास क्या होगा? positively charged यह जो electron यह कहां से बार आया होगा? मालों यहां से electron यह भी निकल आया बार तो यहां पर एक vacancy होगी यह कितर क्या होगा? positively यहां से electron free हो गया? free electron do you understand this now? so this is a hole in energy level diagram this is a hole ठीक है? और in a crystal structure this is a hole these two are the holes और इनकी energy कहां पर है? यह रे ठीक तो हो सकता है अगर आप potential difference लगाओ तो कोई इन में से कोई electron इन में से मतलब structure crystal structure में देखो तो कौन सा electron कोई भी blue वाला कोई भी blue वाला ठीक है ना? कोई भी hole के अंदर आ सकता है by gaining certain amount of energy do you understand this? तो हो सकता है यह तूटके यहां पर आजाए ठीक, हो सकता है यह electron यह born today by applying a potential difference जाला energy तो चाहिए नहीं इसको तोड़ने के लिए क्यों जाला energy नहीं चाहिए? क्योंकि बहुत पास एक vacant energy level available ठीक है वो किसका energy level है? वो hole का energy level है so it may break and come here Yes अगर ऐसा होगा तो फिर क्या होगा? फिर यह खाली हो जाएगा यह hole बन जाएगा और यहां पर electron आजाएगा यानि कि यह खाली हो गया for example और electron कहां पर आ गया? यहां पर अब यह hole बन गया यानि कि अब इसके बाद vacancy है और इसके बाद vacancy है तो यह positively charged particle है क्यों एक electron जाएगा तो यह positively guaranteed होगा right or not जब भी thermally generated free electron available होगा तो एक hole तो साथ में बने गई बनेगा इत्तिमा समझ में आती है अगर यहां से एक electron निकल जाए यानि कि valence band से conduction band में चला जाए तो यहां पर क्या create हो जाएगा hole तो what we say is कभी ऐसे नहीं बोलते हैं कि thermally generated electron or thermally generated hole we call a common term called thermally generated electron hole pair do you understand this thermally generated electron hole pair इत्तिमा समझ में हाँ की ना ठीक यह कितने है मैंने आपको idea दिया था of the order of 10 the power 12 to 10 power 16 depending on different different materials यहां तर किसी को दिक्तर परिशानिक है कि थीक now I'll talk about when I apply potential difference what will happen now कई वर बच्चे यह confused करने लगता है इस कारण में अलग लग करके करवा रहा हूं potential difference लगा दिया आपने अब क्या होगा इसके अक्रास लगाऊं यानि की 0 Kelvin पर लगाऊं यहां काफी कम temperature पर लगाऊं और room temperature पर लगाऊं बताओ किस केस में conduction होगा किस केस में conduction नहीं होगा यहां पर नहीं होगा होगी potential difference लगाने इतनी इनर्जी नहीं होती कि वेलें से conduction band move कर सके तो low temperature की उपर semiconductor x-like pure insulator है ही नहीं कोई तो यह सब के सब एनर्जी गेल करने लाइक है नहीं कम से कम इतनी इनर्जी देनी पड़ेगी वो इत potential difference लगाने इतनी इनर्जी एक्वायर नहीं कर पाते हैं तैक नहीं यह मिना discussion part खत्म so this is a insulator let's remove it let's talk about conduction when you apply a potential difference conduction at room temperature right now what can happen at room temperature apply a potential difference sorry for the repetition but let's go a systematic way right in the presence of this potential difference two things can happen one यह यह जो free electrons है जो कैसे जन्रेट हो रखे है thermal ठीक और बेस्टार्ट रिफ्टिंग देट वे तो पॉस्टिव पॉस्टिव प्लेट फे लिफ्टिव तो रेकट्रोंज फिरते इलेक्टरोंज इलेक्टरोंज रिफ्ट्रोंज रिफ्री अर्ट्रोंज न। तो यह सिर्फ यह फ्री एक्ट्राउन आप पाटिस्पेटिटिंग इनक्ट्शन प्रॉसस्स यह अधर दिस सम्थिंग एल्स उपेल यह जो एक्ट्रॉन हैं यह जो इनजिए गेन अरजी नॉ आओ बाई अप्लाइंग पोटेंशल डिफरेंस येस वाई वह बहुत प्लोजली एक एनरजी या क्वांटम सेट अविलेबल है ये क्वांटम सेट कौन सी है जो मैंने डाइज़ाइज के साथ माती है य्यानिकि यहां पर यहां पर यहां पर कोई भी इनमें से एलेक्ट्रौन यहां पर आ सकता है यह सब हैं यहां पर आदे यानि कि यह electron यहाँ पर खाली कर गया यहाँ पर एक hole generate हो गया और यह electron यहाँ पर shift हो गया इसने यह energy level acquire कर लिए ठीक है तो यहाँ पर एक hole create हो गया और जब भी hole आएगा यानि कि एक electron यहाँ से चला जाएगा तो silicon के पास charge क्यासा हो जाएगा positive ठीक तो हो सकता है यह electron टूटे और यहाँ पर hole create हो जाएगा यहाँ पर आजाए ऐसा होगा तो इसके तो valency पूरी हो जाएगी और इसके पास क्या जाएगा positively charge और यह क्या बन जाएगा hole hole क्यों मोल रहे है क्योंकि यहाँ पर vacancy है यहाँ एक empty quantum state है any electron can come here do you understand this हाँ की ना तो एक चीज देखो यह जो positive charge यहाँ पर था यह पहले यहाँ पर shift हुआ फिर यहाँ पर shift वा फिर यह ऐसे ऐसे करते हैं यह भी तो move कर रहे है हाँ की ना actual में silicon move नहीं कर रहे है क्या चीज मूव हो रही है मुव हो रही है empty quantum state मूव हो रहे है और विच इस एक्टिंग लाइक पॉसिटिव ली चाजद पार्टिकल विच एक्टिंग लाइक पार्टिकल बट एक्टिव डिटिव स्पार्टिकल बट एक्टिकल बट तो यह भी एलेक्ट्रॉन का ही है but the electron is not the free these are not those electrons which are free ठीक है तो ऐसा हो सकते हैं na holes इतर रभे रमुव कर रहे हैं towards the negative plate समझ मैं ही चीज ठीक तो electron जो current is also due to holes तो total current is due to two things. One is due to free electrons and other is due to holes. Holes act like positive charge is free electrons are negatively charged particles. So current is due to both. यहां तर किसी को दिक्कत है तो बता दो. हाँ कि ना इचीज एई लुई जए ही ना. अगर मैं मुआ लूँ एक प्लस ए इधर गया और एक माइनस इधर गया बताओ करेंट कितना 2E हाग इना कोगी अगर एक नेगड़ इधर गया इस एक पॉजटिव इधर है यानि कि 2E करेंट है दू इंडस्टेंड इस चलो अच्छा एक शीज इंटरस्टिंग पार्ट नौ यह चीज समझ में आती है एड एड एन टेमपरेचर वट इज एन एक रेंट लेक्रिसिटी में बहुत कॉमली यह वर्ड यूज़ किया गया था फ्री लेक्ट्रॉन देंसिटी अड वट इन एच फ्री होल देंसिटी कि इन फैक्ट फ्री होल का हुई मत्तब भी लेन है होल देंसिती होल देंसिटी होल धर रॉट इप जोरीना फ्री है ठेक है ठीक है? इस अजसे होल,you call it whole तो यह घीज रेक्ट्रों देंसिटी अधसि आजब लेक्ट्रों देंसिटी और प्रीन हें देंसिटी कि यह जी आती है एक एख में आटीरं जितने इस नंबर आफ रींकटरौं फर यूनिट वॉलियूम होंगे उतने ही नंबर आफ होल दोंगे para unit volume वाग कारण है है होल में से एलेक्टरौन निकले नहीं है जासे एलेक्टोण निकल गया उसको होल बोलते हैं ठीक है, because they are thermally, they are thermally generated, electron whole pairs, सही है, और क्या electron whole pair, potential difference लगाने की वज़े से भी create होता है, पुटेंशियल इतनी energy नहीं रे सकता कि वह यहां से, electron को यहां तक excite कर सके, in fact, electron absorb नहीं कर पाता इतनी energy, before it absorbs, it collides, ठीक है, इसकी discussion कल हुई थी हम दोगों की, I, where N is called intrinsic, ध्यान से सुनना, इंपोर्टेंटेट, intrinsic charge density, intrinsic का मत्ब क्या है, हम कौन से semiconductor पढ़ रहे हैं, intrinsic semiconductors, याद है मैंने starting में गोला था, दो तरहें के semiconductors, intrinsic and extrinsic, intrinsic का मत्ब जिसके अंदर, which are pure basically, जिसके अंदर हम दोगोंने कोई impurity add, नहीं की है, तो यह जो, electron density और whole density है, यह कैसी, these are the carrier densities, both will help me to carry current, if I apply a potential difference, yes or no, so basically this is called intrinsic charge density, यानि की intrinsic मत्ब प्योर सेमिकंड़क्टर की charge density, ठीक है ना, intrinsic मत्ब प्योर सेमिकंड़क्टर की charge density, ठीक है, यहां तक किसी को दिक्कत परिशानी है, तो बताओ, अच्छा जी, तो क्या इतनी बात समझ में आती है, यहां पर एक चीज होती है, यहां से चुनना, NI square is equal to NE into NH, क्यां यह बात समझ में आती है, यहां इतनी है, यहां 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 परिशानी है, एक रिवाद्व लॉफ मास एक्शिए, एंधिसे ट्रू ओल्वेज चाहिए वो इंट्रिंसिक है चाहिए वो एक्स्ट्रिंसिक है किसी भी तरह का सामिकंडक्टर है इस ओल्वेज गोड्स तू इसका प्रूफ हमें नहीं चाहिए यह कहां से आया यह कोची समझ में आ रही होगी यह किसकी वज़े से इनकी वज़े से क्योंकि दोनों बराबर तो यह करेंट और यह करेंट भी बराबर किसी को दिक्कत पर जानी दो नहीं सो इस वास ओल अबाउट यूर इंट्रिंसिक सेमी कंड़क्टर्स